जय गुर्देव जी, आज हमारे चैनल रुबी, हर पर आपको उन गुरु जी की जीवनी सुनाते हैं, जिन्होंने जगत गुरु रविदास महराज जी के जन्म अस्थान मंदिर की खोज करके, रविदासिया कोम को कांशी में मक्का बना कर दिया. वह है डेरा सच्खंड बल्ला के महानसत गुरु सरवन दास जी महराज, बाबा पिपल दास जी के बाद डेरे की सारा कार्यभार श्री संत सरवन दास जी ने संभाला. आप संगत को बहुत प्यार करते थे. आप जी का आगमन 15 फरवरी 1895 इसवी को सम्माननिय बाबा, पिपल जी और माता शोभावंती जी के पावन ग्रही गाव गिल पत्ती जिला बठिंडा में हुआ, संगत की संख्या दिन प्रती दिन बढ़ने लगी. नाम की दवासे, जहां आप संगत की जन्म जन्मांतरों की बीमारी का उपचार करते, वहीं उन्होंने आर्युवेदिक की बूटियों द्वारा स्थूल शरीर के इलाज का प्रबंध किया. इसके साथ साथ गुरु जी ने बच्चों की शिक्षा का भी प्रबंध किया. महराज जी खुद बच्चों की क्लास डेरे में लगाते और पढ़ाई के साथ साथ श्री गुरु ग्रंत साहिब जी का अध भी करवाते. बाबा पिपल दास जी के समय दौरान ही आप संगत की सेवा में से समय निकाल कर एकांत वास में साधना के लिए चले जाते थे. जहां बैठ कर स्वामी सर्वन दास जी भक्ती साधना करते थे, उसी स्थान पर उनका यादगारी मंदिर डेरा सच खंड बल्ला म के निवासी सर्दार हजारा सिंह ने दान की थी. गर्मी एवं बरसात से बचाव के लिए इस स्थान पर कच्ची इंटों की एक कुटिया बनाई गई थी. कुटिया के सामने एक थड़ा था, जहां बैठ कर संत सर्वन दास जी संगत को प्रवचन सुनाया करते थे. इस थड दास जी को संगत की सेवा में जोडा. कुछ समय बाद संत गरीब दास जी और संत निरंजन दास जी ने भी अपना जीवन गुरु चरणों में समर्पित कर दिया और संत सर्वन दास जी द्वारा लगाई गई सेवा कुशल धंग से निभाने लगे. श्री गुरु रविदास जन्मस्थान काशी में मंदिर का निर्माण, दुनिया भर में श्री गुरु रविदास जी के जन्मस्थान पर कोई एतिहासिक मंदिर नहीं था. स्वामी सर्वन दास जी, स्वामी हरी दास जी और स्वामी गरीब दास जी ने विचार कर काशी में गुरु रविदास जी के जन्मस्थान पर मंदिर के निर्माण की योजना बनाई। कलश के बगैर इस मंदिर के निर्माण का कार्य तो संत सर्वंदास जी के जीवनकाल में ही प्रारंभ हो चुका था। परंतु मंदिर की तैयारी का कार्य गुरु जी के बाद श्री 108 संत हरी दास जी और महाराज श्री 108 संत गरीब दास जी ने करवाया। स्वर्ण कलश 1924 में श्री 108 संथ गरीब दास जी ने संगत के सहयोग से चढ़ाया। इस मंदिर में जगत गुरु रविदास महाराज और स्वामी सर्वन दास जी की मूर्ति की स्थापना एक विशाल संथ सम्मेलन करवा कर 22 फरवरी 1906 में की गई। इस मंदिर का प्रबंध श्री गुरु रविदास जन्मस्थान पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट चला रहा है। सारे संसार में परमार्थ का एक विशाल केंद्र बन गया है। दुनिया भर के श्रद्धालूओं की नजरें इस स्थान की ओर आकर्शित हुई। सत्गुरु जी के चरणों में से सभी की मनोकामना पूर्ण होने लगी। प्रति दिन आश्रम में संगत की चहल पहल लगी रहती थी। परमात्मा की आग्या के अनुसार 11 जून 1972 का वह दिन आ गया, जिस दिन सत्गुरु स्वामी सरवंदास जी, महराज अपनी जीवन यात्रा संपूर्ण करते हुए परमात्मा में विलीन हो गये। संगत आप जी की कुर्बानी सदा याद रखेगी। जे आपकी ही महान खोज थी कि जगत गुरु रविदास महराज जी के जनमस्थान मंदिर को हर साल लाखों की तादाद में संगत कांशी में दर्शन करने के लिए आती हैं। और वर्तमान गद्धी पर विराजमान सत्गुरु निरंजन दास जी डेरा सचखंड बल्लान सारा कार्य चला रहे हैं। बलहार जाते हैं गुरु जी पर अगली गुरु जी की जीवनी सुनने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल रुबी हर जरूर सब्सक्राइब करें जी। जय गुर्देव जी, जय गुरु रविदास जी, जय बल्ला वाले सत्गुरु जी।